तो आप सबका सवाल आ रहा है बहुत सारा, जावेद भाई हम इस टाइम पे सऊदी जा रहे हैं नया वीज़ा पे, तो क्या फॉर्म भरना ज़रूरी है? हम छुट्टी में आए हैं सऊदी अरब से इंडिया में, तो क्या फॉर्म भरना ज़रूरी है? तो फॉर्म भरना ज़रूरी है या नहीं है, इस बारे में मैंने बहुत बार वीडियोस में बता रखा है, लेकिन मैं ये सोच रहा हूँ प्रॉपर एक वीडियो बनाया तो छोटा सा, जो आप लोगों के इन्फॉर्मेशन से रिगार्डिंग होगा, थंबनेल पे आपने देख ही लिया होगा। सबसे पहले मैं बोलूँगा, सऊदी से आप इंडिया आ रहे हैं या इंडिया से सऊदी जा रहे हैं, तो दोनों ही साइड से फॉर्म भरना ज़रूरी है। कौन सा फॉर्म भरना ज़रूरी है, क्या है नहीं है, पूरी बात जानेंगे। इस वीडियो को शेयर कर दीजिए, क्योंकि जो नए लोग जाने वाले सऊदी अरब से उन तक ये वीडियो नहीं पहुंचेगी, क्योंकि छोटी सी मिस्टेक एयरपोर्ट पे आपका टिकट बर्बाद कर सकता है। टिकट बीस हज़ार तीस हज़ार का टिकट है आपका, क्या पता आपके एजेंट को भी पता नहीं हो, क्या पता आप जो ऑफिस वाला आपका काम कर रहा है उसको भी पता नहीं हो। तो हर दिन कुछ ना कुछ नया वीडियोस बनाना है और आप लोगों तक पहुंचाना है, तो इसके लिए हमें प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर दीजिए वीडियो और कुछ बढ़िया सा कमेंट कर दीजिए। आइए हाँ, अगर नया वीज़ा पे जा रहे हो तो कमेंट करके जरूर जावे तो जा रहे हैं नया वीज़ा पे। अगर आप पहुंच भी गए हो, अगर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं भी हुआ एयरपोर्ट पे, तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। सबसे पहले हम बात करेंगे सऊदी से इंडिया आने के लिए क्या फॉर्म भरना ज़रूरी है। तो जैसा कि आपको पता है कि सऊदी से इंडिया आने के लिए अभी आपको दिल्ली वाला फॉर्म भरना पड़ता है। दिल्ली वाला कौन सा form? Self declaration form, arrival form भरते हैं ना। अगर आपने वैक्सीन लगा रखा होगा तो वहाँ पर आपको वैक्सीन का सर्टिफिकेट जो आप तवक्कलना से डाउनलोड कर लेते हो वो अपलोड कर दोगे, अपना जो डिटेल है वो भर दोगे, तो आप एक प्रिंट निकाल लेते हो, वो ज़रूरी है। आपने दवा लगा रखा है तो भी फॉर्म भरना है, दवा नहीं लगा रखा है तो भी फॉर्म भरना है। अगर आपने दवा नहीं लगा रखा होगा तो आपको पीसीआर कराना पड़ेगा। अगर दवा आपने लगाया हुआ है, आपके पास सर्टिफिकेट है, तो आप उसको ऑनलाइन अपलोड कर दीजिएगा, फिर आप फॉर्म प्रिंट करा के दो पेज का होता है वो आप निकाल के दिल्ली एयरपोर्ट के, इंडिया के किसी भी एयरपोर्ट पे आप आएंगे तो वो वो देखते हैं, ठीक है। देखे या ना देखे उससे हमें मतलब नहीं है, हमारा जो काम है, क्योंकि हमें कोई एयरपोर्ट पे रोक ना दे। सऊदी से आते आते इंडिया में अगर आपको कोई एयरपोर्ट पे कोई घेर लिया तो आपको प्रॉब्लम आ जाएगी। ये फॉर्म ज़रूरी है, समझ गए। अब इंडिया से तो पहले बात करेंगे जो छुट्टी में लोग आए हुए हैं। जैसे मान लो मैं सऊदी अरब से छुट्टी आया, छः महीने का, दो महीने का, एक महीने का, चार महीने का, एक साल का, ठीक है। आपका छुट्टी वैलिड है, आपके पास छुट्टी का पेपर होगा, है ना, पेपर, हाँ, टिकट होगा, ठीक है। तो फॉर्म भरना ज़रूरी है? कोई ज़रूरी नहीं है। जो एमओएच की वेबसाइट का जो आप वीडियो देख रहे हो ऊपर में जो चल रहा है फॉर्म भरना, तो ये फॉर्म आपको भरना ज़रूरी नहीं है। जो लोग छुट्टी में आए हैं वो उनको वापस जाना है तो फॉर्म भरना ज़रूरी नहीं है। लेकिन ध्यान से सुनिए, अभी मेरे जमाल भाई आए हैं तो उनको मैंने कहा यार कोई ज़रूरी नहीं फॉर्म वार्म भरना, आप जाओ एयरपोर्ट पर कुछ नहीं होगा। तो उन्होंने मेरे को पता क्या कहा, चलो ठीक है फॉर्म भरना ज़रूरी नहीं है, लेकिन कहीं एयरपोर्ट पर पूछ लिया तो यार एक फॉर्म के चक्कर में मेरा टाइम निकल जाएगा, मेरी फ़्लाइट छूट जाएगी, भर ही दो ना, क्या हो गया, देखे ना देखे अपना काम है, मेरे पास पूरा पेपर रहेगा।
समझ रहे हो, पॉइंट वाली बात है। तुम फॉर्म भर के मेरे को भेज दो और एयरपोर्ट पर मांगेगा तो ठीक है, नहीं मांगेगा तो भी ठीक है, अपनी मर्जी, ठीक है। कम से कम मेरे पास प्रॉपर पूरा पेपर तो रहेगा, किसी भी तरह का रुकावट तो नहीं रहेगा। मेरे पास छुट्टी का पेपर है, टिकट हो गया, पासपोर्ट है ही, और चलो फॉर्म भरा भी पेपर भरवाइए लेते हैं। तो मैं कहा चलो ठीक है भाई भर देता हूँ। तो मैंने उनको फॉर्म भर के भेज दिया, उन्होंने प्रिंट निकाल लिया। तो क्या हुआ उनके साथ, जब वो लखनऊ एयरपोर्ट पे गए तो वहाँ पे मांग दिया पेपर, वो छुट्टी में आए थे तो लखनऊ एयरपोर्ट पे उनसे पेपर मांग दिया। तो उन्होंने मेरे को कहा देखो मैंने कहा था ना ये दिल्ली में ना रोके लेकिन छोटे मोटे एयरपोर्ट पर रोक देते हैं। तो लखनऊ एयरपोर्ट पर कभी कभी किसी से मांग देगा पेपर और किसी किसी से नहीं भी मांगेगा। तो ये चीज़ है, छोटे एयरपोर्ट हो या बड़े एयरपोर्ट हो, इनका कोई पता नहीं, किसी भी अधिकारी का कोई पता नहीं, कभी भी आपसे पेपर मांग दे, जबकि आप उसको वैक्सीन का सर्टिफिकेट भी दिखा रहे हैं फिर भी वो वो पेपर डिमांड कर देते हैं, ठीक है। वैक्सीन का सर्टिफिकेट भी आपको प्रिंट करा कर रखना है अपने पास में, आपका पास छुट्टी का पेपर सब कुछ है। अब बात करेंगे नए आदमी के लिए। जो नए आदमी पहली बार किसी भी जॉब पे जा रहे हो आप, इंजीनियर, मेडिकल, हॉस्पिटल, आप ड्राइवर में जा रहे हो, लेबर में जा रहे हो, किसी भी काम में जा रहे हो, पहली बार आप जा रहे हो, इंडिया में आपने दो वैक्सीन लगा रखी है, कोई सी भी लगा रखी है, दो वैक्सीन, तो वैक्सीन का सर्टिफिकेट, आपका पासपोर्ट जिस पे वीज़ा स्टाम्पिंग है, बिना पासपोर्ट के जाओ कैसे, टिकट हो गया बस। और जो वैक्सीन आपने लगाई है, वैक्सीन का प्रॉपर सर्टिफिकेट डाउनलोड करके उसका प्रिंट निकाल के अपने हाथ में पूरा पेपर रख लो। इसके बाद अब आप ये बताओ कि जब तक आपको तो पता है कि आपने वैक्सीन इंडिया में लगाई, तो सऊदी अरब को कैसे पता चलेगा कि आपने वैक्सीन लगाई या नहीं लगाई, क्योंकि आपके पास जो वैक्सीन का सर्टिफिकेट है वो तो इंडिया का है, सऊदी का तो नहीं है। तो सऊदी अरब ने एक वेबसाइट लॉन्च की हुई है, मैं यहाँ पे देखो वेबसाइट है, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन खोलिएगा नीचे मिल जाएगा। तो सऊदी अरब ने ये वेबसाइट का बना रखा है, कोई भी आदमी पहली बार सऊदी अरब आता है, चाहे वो उम्रा हज करने के लिए आए, चाहे वो आपको काम करने के लिए आए, तो प्लीज़ ये वाला फॉर्म को भर लीजिए, डिटेल भर दीजिए, आपने वैक्सीन कब लगाई, पहली डोज कब लगाई, दूसरी डोज कब लगाई, कहाँ लगाई, किस वक्त लगाई, कौन सा दवा लगाया आपने, सारे डिटेल आप भर दीजिए। भरने के बाद वो प्रिंट निकाल लीजिए, फ़ोटोकॉपी अपने पास रखिए। इससे क्या होगा कि ये जो डाटा है आपका दवाई वाला, ये डाटा आपके सऊदी के डाटा में ऐड हो जाएगा, समझ रहे हो। ये डाटा आपका दवाई वाला सऊदी की डाटा में ऐड हो जाएगा। जब आप सऊदी में पहुंचोगे, जब आप तवक्कलना बनाओगे, अपना तवक्कलना बनाना सऊदी के अंदर में बहुत ज़रूरी है। बिना तवक्कलना के आपको मॉल, दुकान, शॉप में घुसने नहीं दिया जाएगा, कोई सामान भी नहीं देगा आपको, समझ रहे हो। एयरपोर्ट के बाहर भी निकलने नहीं दिया जाएगा। लेकिन ऐसा नहीं है जब पहली बार ज़्यादा निकलने देते हैं। तो तवक्कलना में आपका ऑटोमेटिकली जब आप मोबाइल नंबर खरीदेंगे, आप अपना पासपोर्ट नंबर डालेंगे, तो ऑटोमेटिकली आपका वैक्सीन का सिस्टम अपडेट हो जाएगा उसके अंदर कि आपने दवा लगा रखा है। इसीलिए फॉर्म भरना ज़रूरी है। जो नए वीज़ा पे यहाँ से जा रहे हैं इनके लिए तो बहुत ज़रूरी है। बाकी भरना ना भरना आपके ऊपर है, भरिए मत भरिए, बाद में उधर जाएंगे ज़्यादा में तवक्कलना नहीं बन रहा है तो तवक्कलना में दवाई नहीं दिखा रहा है, तो इस तरीके से बहुत तरह की परेशानी आ रही है। ऐसे बहुत सारे लोगों के साथ हुआ है। समझ में आ गया पूरा आपको? छुट्टी वाले लोगों के लिए बता दिया, नए लोगों के लिए बता दिया। वीडियो लंबी हो रही है तो अभी आपको समझ में आ गया होगा। अगर समझ में नहीं आया तो इसको दोबारा से देखिए वीडियो। इस वीडियो को जो पार्ट है, एक एक सिंगल सिंगल पार्ट है जिनको ज़रूरत लगता है, काट के उनको शेयर कर दीजिए ताकि उनको नॉलेज हो जाए। और देखो छोटी सी मिस्टेक से एयरपोर्ट पे आपका 20 से पचास हज़ार रुपये का टिकट बर्बाद हो जाएगा। एयरपोर्ट पे रुकावट हो सकता है, प्रॉब्लम आ सकता है। तो मैं तो आपके हेल्प के लिए वीडियो बना रहा हूँ, तो आप भी हेल्प कर दीजिए, आगे बढ़ा दीजिए। एक आदमी एक बार नहीं, पाँच पाँच बार शेयर करो फेसबुक पेज को जहाँ पर आप वीडियो देख रहे हो। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।